हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Embibe पर आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है how landmines work. Landmines जो होती हैं वो किस तरह से वर्क करती है दोस्तों। Landmines के बारे में आप लोगों ने सुना होगा और ये बहुत जबरदस्त डिवाइस होता है Landmine, मतलब जमीन के अंदर माइंस बिछा देना, ठीक है, और उन माइंस से जो है दुश्मनों को नेस्त नाबूद किया जा सकता है। वो बहुत ही मतलब अच्छा खासा दुश्मनों को डैमेज किया जा सकता है, ठीक है। तो आप लोगों ने इनके बारे में जरूर सुना होगा। तो युद्ध में बहुत काम आती है। आज विश्व भर में लाखों Landmines बिछाई हुई है, ऐसा मानना है, ठीक है। तो आज हम इनके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। तो let's start our session. How landmine works, anti personnel mines and anti tank mines, types of land mines, ये आज हम लोग करने जा रहे हैं, ठीक है। तो भैया जी आपको मैंने पहले बता देता हूं, यहाँ पर देखिएगा आपके सामने लिखा हुआ है, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो पढ़ लीजिए। Landmines come in different types and designs, but broadly there are two main categories, anti-personnel mines and anti-tank mines. तो भैया जो ब्रॉड कैटेगरीज है Landmines की वो आपके सामने है। कौन कौन सी है? एक तो Antipersonnel Mines होती हैं और एक एंटी टैंक माइंस होती हैं। तो दोनों में क्या डिफरेंस होता है उसको हम देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Anti-personnel mines are designed to be activated by the weight or pressure of a person walking or stepping on them. मतलब एक आदमी अगर उनके ऊपर चल रहा है माइंस के ऊपर, तो उस आदमी का वेट या प्रेशर जो है उसके अकॉर्डिंग उसको पहचान कर ये माइंस जो है उसको डैमेज पहुंचाती है। तो ये इसी तरह से डिजाइन की जाती हैं दोस्तों। They are typically small, light weight and design to maim और kill individuals rather than destroy vehicles. तो मतलब इसका मतलब यह है कि ये जो माइंस होती हैं ये इंडिविजुअल्स को या तो क्षतिग्रस्त करने के काम आती है, हाथ पैर तोड़ दिए, ठीक है, उनके हाथ पैरों को काट दिया, तोड़ दिया ब्लास्ट करके, या फिर उनको मार दिया। व्हीकल्स को नुकसान पहुंचाने के बजाय इंडिविजुअल्स इनके टारगेट होते हैं। तो ये Antipersonnel Mines कहलाती हैं। दिख रहा होगा आप सबको मेरे पीछे। They can be made from plastic, metal or other materials and are often brightly colored or disguised to blend in with the environment. भैया ये ध्यान रखना, इनका कलर जो है बिल्कुल ऐसा बना दिया जाता है जो एनवायरनमेंट, जो आपका पर्यावरण है उसी में मिक्स हो जाता है, ब्लेंड कर दिया जाता है। जैसे मिट्टी के कलर में, ठीक है, घास फूस के कलर में, इस तरह से उनका कलर एनवायरनमेंट के साथ मिक्स कर दिया जाता है। <clears throat> Anti personnel mines can cause significant damage to the legs and feet and their victims are often civilians including children. ठीक है, ज्यादातर हाथ पैरों को ये जो है डैमेज पहुंचा देती है और ज्यादातर सिविलियंस और चिल्ड्रन इनके जो है निशाने पर होते हैं। ठीक है, ये आतंकवादी लोग जो है ये लोग ऐसा करते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो है हमारी जो सोल्जर्स वगैरह हैं, आर्मी वगैरह हैं, वो भी इस तरह के हथकंडे अपनाती है ताकि दुश्मनों को पकड़ा जा सके, उनको जो है मार गिराया जा सके। आई बात समझ में सभी लोगों को? चलिए अब हम बात करेंगे एंटी टैंक मिसाइल के बारे में। अभी तक हमने बात की है एंटी पर्सनेल मिसाइल्स माइंस, अब हम बात करेंगे एंटी टैंक माइंस के बारे में। एंटी टैंक माइंस किसके ऊपर डिपेंड करेगी? जो टैंक उनके ऊपर चलेंगे, जो माइंस जमीन के अंदर बिछी हुई है, वो अब टैंक का प्रेशर देखेगी कि टैंक का प्रेशर और वेट कितना है, उसके अकॉर्डिंग वो उनको डैमेज करेगी। ठीक है, तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं, आपको दिखाई देगा, देखिएगा। Anti tank mines on the other hand are larger and more powerful and designed to damage और destroy vehicles such as tanks and armoured personnel carriers. तो भैया जी ये जो है एंटी टैंक मिसाइल्स माइंस जो हैं ये बहुत बड़ी होती हैं, लार्ज होती हैं और लॉन्गर होती हैं, और ये जो है व्हीकल्स और टैंक्स को डिस्ट्रॉय करने के काम आती है। They are typically triggered by the weight और pressure of a vehicle passing over them. उनके ऊपर से जो व्हीकल गुजरते हैं उनके वेट और प्रेशर से वो ट्रिगर होती हैं और उस ट्रिगर से ही वो जो है ब्लास्ट कर जाती हैं। Anti tank mines can be made from various materials such as metal और plastic and can be placed on a on और below the ground. They are often designed to withstand rough terrain, ठीक है, weather conditions and the weight of passing vehicles. मतलब इनको इस तरह से डिजाइन किया जा सकता है कि वो जो पासिंग व्हीकल्स हैं उनको सबको सहन कर सके, जो रफ टेरेन है उसको सहन कर सके, एनवायरनमेंट उसको झेल सके, इस तरह से उनको डिजाइन किया जाता है। बड़ी माइंस होती है, लैंड माइंस जो होती हैं, एंटी टैंक माइंस, और ये पूरे व्हीकल को नष्ट कर देती है। बात समझ में आ रही है सभी लोगों को? Is it clear to all of you? बताइए। अब some common types of land mines include, कौन कौन सी हैं वो आप लोगों के सामने ब्लास्ट माइंस और फ्रेगमेंटेशन माइंस, ये आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। Common types of land mines कौन सी हैं, ठीक है। तो ब्लास्ट माइंस और फ्रेगमेंटेशन माइंस क्या है आप लोग, मैं पढ़ के बता रहा हूं आप लोगों को। Blast mines, these mines are designed to cause damage to individuals और vehicles by blast of explosive force. तो यहाँ पर ब्लास्ट होता है दोस्तों, उसी से ये जो है डैमेज कर देती है इंडिविजुअल्स को। और फ्रेगमेंटेशन माइंस जो होती हैं ये डिजाइन की जाती है टू रिलीज शार्पनेल और metal fragments in all directions causing injury और death to people in the area. ठीक है, तो वो तो ब्लास्ट करती हैं ब्लास्ट माइंस तो, और फ्रेगमेंटेशन माइंस जो होती हैं ये जो है इनके अंदर से कोई शार्प जो है वेपन्स निकलते हैं या फिर इनके जो शार्प वेपन्स या मेटल के वेपन्स निकलते हैं जो चारों डायरेक्शन में जाकर और लोगों को क्षतिग्रस्त कर देते हैं या मार देते हैं उनको, ठीक है। तो ये फ्रेगमेंटेशन माइंस आ जाती है। तो ये common types of land mines हैं, ठीक है, ब्लास्ट माइंस और फ्रेगमेंटेशन माइंस, ठीक है। ये आप लोगों को, सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अभी आपको मैंने बताया कि माइंस कौन-कौन सी होती हैं। वैसे ब्रॉड कैटेगरीज में देखा जाए तो एक तो Antipersonnel Mines होती है और एंटी टैंक माइंस होती हैं, और इनको आप ब्लास्ट माइंस और फ्रेगमेंटेशन माइंस के फॉर्म में भी इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, ठीक है। बात समझ में आ रही है सभी लोगों को। शेप्ड चार्ज माइंस और डायरेक्शन माइंस, ये भी आपकी कुछ और टाइप्स हैं। These mines, shaped charge mines are designed to penetrate the armor of tanks and other vehicles using a cane cone shaped explosive charge that focuses the explosive energy in a particular direction, ठीक है। तो आप लोग देखिएगा, पढ़िएगा। तो शेप्ड चार्ज माइंस ऐसी होती हैं कि कोई शेप, कोन शेप का जो पैना, मतलब आगे से शार्प ऐसा कोई मेटल होता है या फिर कोई भी एक आर्मर होता है, उसको वो जो है ब्लास्ट करती है, छोड़ती हैं और जाकर वो क्षतिग्रस्त करता है सामने, सामने वाली को, जिस, जिसको भी आपने अटैक किया है। ऐसी directional mines, these mines are design to direct the explosive force in a specific direction, ठीक है। तो अगर कोई स्पेसिफिक डायरेक्शन की तरफ ही आपको भेजना है तो फिर डायरेक्शन माइंस काम आती हैं, जबकि शेप्ड चार्ज माइंस कहाँ जा रही है, किसी भी डायरेक्शन में जाके जा सकती हैं, क्षतिग्रस्त कर सकती है चारों तरफ जाके। और यहां पर आपकी जो है पर्टिकुलर टारगेट को अगर आपको उड़ाना है तो डायरेक्शनल माइंस को आपको यूज करना होता है। ऐसी स्मार्ट माइंस होती हैं। These mines are equipped with sensors that can detect movement और heat and can be programmed to deactivate after a certain amount of time when the area is clear of friendly forces, ठीक है। तो भैया ये जो है स्मार्ट माइंस भी बन गई है आजकल। इनको ऐसे सेंसर्स लगाए जाते हैं कि वो हीट और मूवमेंट को जो है पकड़ लेती हैं और उसके हिसाब से वो काम करती हैं। इनको फिर डीएक्टिवेट भी किया जा सकता है, अपने आप डीएक्टिवेट हो जाती है, प्रोग्राम किया जा सकता है, ठीक है। It's worth noting that landmines have been banned under international law since 1997 Ottawa Convention due to their indiscriminate nature and impact on civilians. However, some countries still use them and millions of landmines remain active in many parts of the world, causing severe harm to civilians long after conflicts have ended. ठीक है, तो ये लॉन्ग, ये वैसे माइंस जो है 1997 की ओटावा कन्वेंशन जो थी उसमें बैन कर दी गई हैं, लेकिन अभी भी जो है इनको यूज किया जा रहा है दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों को ये जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी, पसंद आई होगी। हम अपने जो सेशंस होते हैं CDS के आप लोग देख सकते हो, कब कब कौन कौन सी क्लासेस होती हैं आपके सामने हैं, इनको आप सब लोग अटेंड किया करें, ठीक है। और साथ में Embibe ऐप को आप लोग जरूर डाउनलोड कर लें, आपके सामने है। Embibe ऐप पर आप लोग जब जाएंगे तो वहां पर आप लोगों को हर तरह की बुक्स मिलेंगी। उन बुक्स के अंदर जब आप लोग जाओगे तो वहां पर आपको practice session, test, questions, video lectures with three D effects आपको मिलेंगे। आपकी ग्रोथ भी वहां पर बताई जाती है, आप कितने तैयार हो चुके हो, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके।
तो आप लोग एक्सप्लोर जरूर कीजिए। और टेलीग्राम जो अपना चैनल है Embibe अचीव डिफेंस एग्जाम, वो आपके सामने है, उसका लिंक, इसको आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए ताकि पीडीएफ टाइम पर मिलती रहे। तो thank you so much guys, session को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। बाय बाय, जय हिंद।